अब कंप्लीट कैसे करना है वह और वर को फिल करके वह और वर को आप यहां पे फिल करेंगे और अब को फिल करेंगे इन दो ब्लांक स्पेस यह ब्लांक स्पेस जो आपको नीचे दिये गए है fine, so first, the birds were flying over the tree birds क्या कर रहे है, पेड पर birds जो है पक्षी जो है वो उड रहे थे second, second, there was a man in the room कमरे में एक आदमी था third, the child was ill, बच्चा बिमार था fourth, the children were happy, बच्चे क्या थे? खुश थे fifth, the man were not satisfied, आदमी संतुष्ट नहीं थे? तो को बटा फिर बता रहे हूं, जहां man की बात कर रहे हैं, वाम singular की बात कर रहे हैं, और जहां m e लग जाता है, that means a purel की बात कर रहे हैं sixth, बहुत सारे man की, okay, so sixth, the circus was grand, circus खैसा था? बहुत grand था, भव्य था, बहुत बड़ा था seventh, the books were not interesting, यह जो किताबे थी, किताबे दिलचस्व नहीं थी eighth, the soldiers were very thrusty, सैनिक जो थे, सैनिक जो है, सैनिक बहुत प्यासे थे, they were very thrusty, प्यासे ninth, the army was ready to action, सेना कार्यवाही के लिए तैयार थे, सैनिक या सेना आर्मी ten, the people were busy in their work, लोग अपने काम में व्यस्त थे, busy थे, busy means व्यस्त थे next, frame six sentences using was or were, आपको क्या करना है, six sentences बनाना है, क्या यूज करके, was or were को use करके, as above जैसे नीचे दिये गए थे, do not copy from above, और क्या करना है, cheating नहीं करना है, ऊपर से copy, नहीं करना है, okay, so first, he was happy, वे क्या है, वे खुश थे, वे खुश था, they were said, वे दुखी थे, there was a chair, there was a chair in the room, कमरे में एक कुरसी थी, he was a good man, वो क्या है, एक अच्छा आदमी था, मिनाक्षी was a teacher, मिनाक्षी क्या है, एक teacher है, अध्यापक है, 6th, Ravi and Rahul were playing, Ravi और Rahul क्या कर रहे है, क्या कर रहे थे, खेल रहे थे, okay, so I hope, worksheet 12 will be understand by the student, thank you beta, have a nice day,